Army Agniveer का 24 April 2024 की सभी शिफ्ट शिफ्टों का एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा चुका है। तो हम लोग सारे क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि आज पूछे गए हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम बताओ। तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। नेक्स्ट है, सोडियम क्लोराइड का सूत्र बताओ। तो ये होता है N A C N A C L. इसको क्या कहते हैं? साधारण नमक भी कहते हैं, साधारण नमक भी कहा जाता है। अगला है, भारत के राष्ट्रपिता कौन है? भारत के राष्ट्रपिता हैं महात्मा गांधी। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री जो हैं वो कौन है? तो विष्णुदेव साय। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, सूरजकुंड मेला कहाँ पर लगता है? सूरजकुंड मेला लगता है हरियाणा में। नेक्स्ट है, आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ था भारत में। नेक्स्ट है, पंचमढ़ी पर्यटन स्थल भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है मध्य प्रदेश में, एमपी में स्थित है। अगला है, बी आर चौधरी का संबंध कौन सी सेना से है? तो ये है वायु सेना से है। अगला, नीरज चोपड़ा कौन से खेल से संबंधित हैं? तो ये हो जाएगा भाला फेंक। अगला क्वेश्चन है, ऊँट महोत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो ऊँट महोत्सव मनाया जाता है भारत के राजस्थान राज्य में मनाया जाता है, राजस्थान। अगला है, गोपी डायरीज किसकी पुस्तक है? तो ये है सुधा मूर्ति की, सुधा मूर्ति। अगला है, गति के नियम किसके द्वारा दिए गए? गति के नियम न्यूटन के द्वारा दिए गए। अगला है, सबसे चमकीली अधातु का नाम बताओ। सबसे चमकीली अधातु है आयोडीन। कौन सी है? आयोडीन। अगला, आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं? आत्महत्या की थैली के नाम से लाइसोसोम को जाना जाता है। अगला, राजस्थान के मुख्यमंत्री का नाम बताओ। तो राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं भजन लाल शर्मा। अगला है, भारतीय सशस्त्र बलों का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो राजस्थान के अजमेर में स्थित है। अगला है, खाने को पचाने वाला, पचाने वाले अम्ल का नाम बताओ। तो खाने को पचाने वाला अम्ल होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, एच सी एल।
अगला है 2024 में अर्जुन पुरस्कार किस खिलाड़ी को प्रदान किया गया था? मोहम्मद शमी को प्रदान किया गया था। अगला है ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है पुष्कर में स्थित है, पुष्कर। अगला है बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो ये था बारेन हेस्टिंग्स। अगला है मनुष्य पृथ्वी पर कौन से बल के कारण खड़ा रहता है? तो गुरुत्वीय बल के कारण खड़ा रहता है। अगला है विटामिन बी ट्वेल्व में क्या पाया जाता है? विटामिन बी ट्वेल्व में सी ओ पाया जाता है, कोबाल्ट। नेक्स्ट है विटामिन सी का रासायनिक नाम बताओ, तो एस्कॉर्बिक अम्ल, एस्कॉर्बिक एसिड। नेक्स्ट है वर्तमान सी डी एस कौन है? तो ये हैं अनिल चौहान। अगला है 2023 का शांति का नोबेल पुरस्कार किसको मिला? तो नरगिस मोहम्मदी। अगला है जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या के मामले में दूसरा सबसे बड़ा जो राज्य है वो कौन सा है? वो हो जाएगा महाराष्ट्र। और पहले नंबर पर कौन सा है? यूपी, उत्तर प्रदेश। अगला है कोलार की खान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये कर्नाटक में है, तो ये सोना के लिए प्रसिद्ध है, सोने की खान के लिए। अगला है न्यूटन के दूसरे नियम को किस नाम से जानते हैं? तो संवेग के नियम के नाम से भी जाना जाता है न्यूटन का दूसरा नियम। अगला है 2024 में कौन से पूर्व प्रधानमंत्री को भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो चौधरी चरण सिंह को। अगला है रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब और किसने की? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना की सन अठारह सौ सत्तानवे में स्वामी विवेकानंद के द्वारा की गई थी। अगला आर वैशाली कौन से खेल से संबंधित हैं? तो ये संबंधित हैं शतरंज खेल से, शतरंज। अगला है बल का मात्रक बताओ, बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन होता है। अगला है 2024 का भारत रत्न अवार्ड किसको मिला? लाल कृष्ण आडवाणी को मिला। अगला है पौधों में बाष्पोत्सर्जन कहाँ से होता है? तो रंध्रों द्वारा होता है। अगला है फ्यूज तार को घरों में कौन से क्रम में, किस क्रम में लगाया जाता है? तो श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। अगला है लेफ्टिनेंट जनरल का पद किसमें होता है? तो ये होता है आर्मी में।
अगला ऑपरेशन पोलो 1948 का संबंध बताओ। तो इसका क्या मतलब है? हैदराबाद और बराड की रियासत भारतीय संघ में शामिल होना, यह है ऑपरेशन पोलो 1948। नेक्स्ट है, सबसे अधिक तन्य धातु का नाम बताओ। तो एक तो सोना हो जाएगा, दूसरा प्लेटिनम। अगला है, करवा चौथ में किसकी पूजा होती है? करवा चौथ में भगवान शिव व माता पार्वती की पूजा की जाती है। अगला है, चंद्रमा का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो ये वन पॉइंट थ्री सेकेंड का समय लगता है। अगला है, भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? तो doctor Bhimrao Ambedkar. Next question है, मानव शरीर में हड्डियों की संख्या बताओ। मानव शरीर में टोटल हड्डियों की संख्या होती है 206। अगला है, पौधों में पानी का परिवहन किसके द्वारा होता है? तो जाइलम के द्वारा होता है। किसके द्वारा? जाइलम। अगला है, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की न्यूनतम जनसंख्या घनत्व है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश का, अरुणाचल प्रदेश। अगला, डिगबोई का संबंध किस राज्य से है? तो ये है असम राज्य से। अगला है, पोटेशियम सल्फेट का रासायनिक सूत्र बताओ। तो ये होता है K two S O four. Next है, लार का पीएच मान बताओ। तो सिक्स पॉइंट सात सेवन से सेवन पॉइंट फोर के बीच होता है लार का पीएच मान। अगला है, भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष का नाम बताओ। तो ये हो जाएंगी पीटी उषा। नेक्स्ट है, पृथ्वी का कक्षीय वेग कितना होता है? तो 30 किलोमीटर प्रति सेकेंड। नेक्स्ट है, बहादुर शाह जफर का संबंध कौन सी क्रांति से है? तो अठारह सौ सत्तावन का प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित है। अगला है, 2024 में ग्रैमी अवार्ड किसे मिला? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन को मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे में जंग किस कारण से लगती है? तो लोहे का ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया के कारण आयरन ऑक्साइड बनने से होता है। अगला है, उड़ीसा व कर्नाटक में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला खनिज का नाम बताओ। तो ये हो जाएगा लोहा। अगला है, मूल कर्तव्य कौन से अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद इक्यावन का। नेक्स्ट है, भविष्य की धातु किसे कहते हैं? तो टाइटेनियम को कहा जाता है भविष्य की धातु। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल बताओ। तो ये हो जाएगा नासिक।
अगला, उत्तर भारत के मैदान से कौन सी नदी गुजरती है? तो ये गुजरती है गंगा नदी। गंगा नदी की लंबाई की बात करें तो कितनी है? 2525 किलोमीटर। अगला, आदित्य योजना का संबंध कौन से मंत्रालय से है? तो रक्षा मंत्रालय से है। ओके, तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।